Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए अपना नया chapter, यानी हमारी class 9th की कृतिका बुक भाग एक का थर्ड chapter Reedh ki haddi. ये लिखित है जगदीश चंद्र माथुर द्वारा। ये जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं ये एकांकी है। एकांकी का मतलब है कि एक उपन्यास का एक पार्ट लिया गया है। ये एकांकी पे एक प्ले भी हम लोग एक्ट कर सकते हैं, आप चाहें अगर आप अपने स्कूल में या किसी भी उसमें, तो ये एक जो है प्ले भी ऐड किया जा सकता है, क्योंकि इसमें आपके कैरेक्टर्स हैं, उनके डायलॉग्स हैं, उनकी आसपास के हो रही घटनाएं, सब कुछ आपके इसमें दिया हुआ है। तो ये किस तरीके से नाटक है और किस समस्या पर आधारित है? समस्या है इस लड़की का विवाह, जो उस समय की एक प्रचलित विचारधारा है कि ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़कियों को जो है अपने घर की बहू नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वो जो है वो कंट्रोल में नहीं रहती, घर में दब के घर के काम नहीं करती, वो घर से बाहर निकलने की चेष्टाओं में लगी रहती हैं। तो ये जो एक सोच थी, उस सोच पर प्रहार करते हुए एक एकांकी है। इस सोच में कैसे कैसे एक लड़की क्या क्या चीज़ें झेलती है और अंत में वो क्या रिएक्ट करती है, वो सब चीज़ें इसके अंदर बताई गई हैं। तो चलिए देखना शुरू करते हैं कि इस एकांकी में कितने पात्र हैं, क्या है, कैसे है। प्रस्तुत एकांकी reedh ki haddi श्री जगदीश चंद्र माथुर द्वारा रचित है, जो हमने आपको भी बताया। यह एकांकी लड़की के विवाह की एक सामाजिक समस्या पर आधारित है। इस एकांकी में छह पात्र हैं। छह पात्र: रामस्वरूप, उनका नौकर रतन, रामस्वरूप की पत्नी प्रेमा, उनकी बेटी उमा, पिता गोपाल दास तथा शंकर। पूरा एकांकी एक मामूली से सजे कमरे में खेला गया है। तो यहाँ पर हम आपको जो बताने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, छह लोग हैं, एक पुरुष है, एक स्त्री है। पुरुष है रामस्वरूप और उनकी जो वाइफ है उनका नाम है प्रेमा, उनकी एक लड़की है उमा, ठीक है। ये एक घर में है और उनका एक नौकर है रतन। इतने लोग हैं एक परिवार में, चार लोग। अब उनको देखने, यानी उमा को देखने के लिए, बेटी को देखने के लिए एक लड़का और उसके पिता आ रहे हैं। लड़का हमारा, जो लड़का है उसका नाम है शंकर और पिता का नाम है गोपाल प्रसाद। शुरू होता है, एक मामूली सा कमरा है, सजा हुआ है, उसी में ये एकांकी खेला गया। उमा को देखने के लिए गोपाल प्रसाद और उनका लड़का शंकर आने वाले हैं। राम स्वरूप और उनका नौकर कमरे में सज को सजाने में लगे हुए हैं। तख्त पर दरी और चादर बिछाकर उस पर हारमोनियम रखा गया है, नाश्ता आदि भी तैयार किया गया। इतने में ही वहां प्रेमा आती है और कहती है कि तुम्हारी बेटी तो मुंह फुलाए पड़ी है हुई है। तभी राम स्वरूप कहते हैं कि उसकी माँ किस मर्ज की दवा है। अब क्या होता है, एक कमरे में बताया गया कि एक तख्त लगा हुआ है, मतलब एक बेड टाइप का लगा हुआ है, उस पर दरी रखी गई, दरी बिछाई गई, अच्छे से सजाया गया। फिर उसमें एक हारमोनियम रख दिया गया, मतलब कि लड़की प्रतिभाशाली है, हारमोनियम बजा लेती है, ये दिखाने के लिए वो सामने रख दिया गया। नाश्ता वगैरह तैयार किया गया, सब कुछ। ये जो है रामस्वरूप और उनका नौकर जो है वो रतन कर रहे होते हैं।
तो ये सब करें। इतने में जो है रामस्वरूप जी की वाइफ यानी कि प्रेमा आती है और कहती है कि तुम्हारी लड़की तो मुंह फुलाए पड़ी है और वो तैयार होने को तैयार नहीं है, कि वो तैयार नहीं होना चाहती, लड़के वालों के सामने नहीं आना चाहती। तो रामस्वरूप जी कहते हैं कि उनकी माँ किस मर्ज की दवा है, मतलब अर्थात कि जाकर उस लड़की यानी उमा को समझाओ, तैयार करो और नीचे लेकर आने की तैयारी रखो, क्योंकि वो लोग आते ही होंगे। जैसे तैसे वो वे लोग मान गए। कहने का मतलब क्या है, वो मान गए। अब तुम्हारी बेवकूफी से सारी मेहनत बेकार चली जाए तो मुझे दोष मत देना। तब प्रेमा कहती है तुमने ही तो उसको पढ़ा लिखा कर सिर चढ़ा लिखा लिया है, मैंने तो पाउडर वाउडर उसके सामने लाकर रखा, पर वह इन सब चीजों पर नफरत करती है। राम स्वरूप कहते हैं ना जाने इसका दिमाग कैसा है। राम स्वरूप उन्होंने बोला कि जाओ भाई समझाओ जाओ, जैसे तैसे वे लोग मान गए। कहने का मतलब है कि लड़के वालों को किसी तरह मना के उन्होंने वहां पर बुलाया है, घर पर उमा को देखने के लिए बुलाया है। अब क्या है, उन्होंने बोला तुम्हारी बेवकूफी से सब चीज सत्यानाश हो जाए। वो प्रेमी प्रेमा से बोलते कि ऐसा ना हो तुम्हारी इन सब हरकतें, जाओ उसको तैयार करो, ऐसा ना हो सारा पानी में बह जाए अगर वो लड़की आने को तैयार नहीं होगी तो। तो उन्होंने बोला, तब प्रेमा क्या बोलती है कि तुम्ही ने तो उसको पढ़ा लिखा कर इतना ज्यादा उसको नकचढ़ा बना दिया, मैंने तो पाउडर वगैरह मेकअप का सारा सामान उसके सामने रखा, लेकिन वो इन सब चीजों से नफरत करती है, पता नहीं उसके दिमाग में क्या है, क्योंकि लड़कियां तो इन सब चीजों से बहुत लगाव रखती हैं, लेकिन उसके अंदर ये सारी चीजें नहीं थी। उमा बीए तक पढ़ी हुई है, परंतु राम स्वरूप लड़के वालों को 10वीं तक पढ़ी बताते हैं। मतलब उमा क्या है, वो बीए पास है, उसने पढ़ लिख के बीए पास। आज के नहीं बहुत समय पहले की एकांकी है, तो बीए पढ़ना बहुत बड़ी बात होती थी, मगर वो जो है लड़के वालों क्या बताते हैं कि उसने सिर्फ 10th किया है, 10th पास है वो, क्योंकि लड़के वालों को कम पढ़ी लिखी लड़की चाहिए। नाश्ते में टोस्ट रखने के लिए मक्खन नहीं है, मतलब टोस्ट तो रख दिया लेकिन उसके ऊपर लगाने के लिए मक्खन नहीं था। रामस्वरूप ने नौकर रतन को मक्खन लाने के लिए भेजा। बाहर जाते हुए रतन देखता है कि कोई घर की ओर बढ़ रहा है। अब वो जल्दी से, मतलब अब एंड टाइम उमा को भी उसने तैयार किया, सब कुछ हो गया। अब एंड में जैसे ही नाश्ता रखा, टोस्ट रखा गया, तो उस पर लगाने के लिए बटर नहीं था, तो वो जल्दी से रतन को दौड़ाते हैं कि जाओ तुम ले जाकर बटर लेकर आओ, मक्खन लेकर आओ। तो मक्खन लेने जाता है तो देखता है कि दो लोग जो हैं वो घर के ओर बढ़ते चले आ रहे हैं। वह मालिक को बताता ही है कि थोड़ी देर में दरवाजा खटकता है, मतलब वो देखता बढ़ते आ रहा है तो वो वापस पलट के आता है और जा आके रामस्वरूप को बता बता ही रहा होता है, इतने में दरवाजे को खटखटाने की आवाज आती है।
और दरवाजा खुलने पर गोपाल प्रसाद और उनका लड़का शंकर आते हैं। मतलब खटखट किए और अंदर प्रवेश किए तो देखा कौन था, जो लड़के के पिता गोपाल प्रसाद और खुद लड़का यानी शंकर है। रामस्वरूप उनका स्वागत करते हैं। दोनों बैठकर अपने जमाने की तुलना नए जमाने से करते हैं। मतलब बातचीत का दौर, कुछ तो कुछ तो बोलना है। अब इस समय का जमाना और उनके समय जब वो यंग थे तो उनकी तुलना शुरू हो जाती है। अपनी आवाज और तरीके को बदलते हुए गोपाल प्रसाद कहते हैं, अच्छा तो साहब बिजनेस की बातें की जाएं। वे शादी विवाह को एक बिजनेस मानते हैं। अब इनसे इनकी मेंटेलिटी समझ में आती है कि जो शादी विवाह को बिजनेस समझते हैं, उन्होंने बोलते हैं बिजनेस की बातें की जाए, मतलब वो शादी को एक बिजनेस की तरह समझ रहे थे। रामस्वरूप उमा को बुलाने के लिए जाते हैं, तभी पीछे से गोपाल प्रसाद अपने बेटे शंकर को कहते हैं कि आदमी तो भला है, मकान वकान से हैसियत बुरी नहीं लगती, पर यह तो पता चले कि लड़की कैसी है। कहने का मतलब है अब रामस्वरूप जी उठ के जाते हैं कि उमा को बुलाकर लेकर आए। तो जैसे ही चले गए, अब रूम के अंदर कौन बचे, गोपाल प्रसाद और शंकर। वो दोनों आपस में बात करने लेते हैं। आदमी भला है, मकान हैसियत भी अच्छी है, मतलब कि वो हमको अच्छा दे सकेगा शादी में, ये आपस में बात करने लगते हैं। मगर वो क्या कहते हैं कि पहले हम लड़की देखें कि लड़की कैसी है। वे अपने बेटे को झुककर बैठने पर डांटते हैं, मतलब वो ऐसे बेंड होकर बैठा है तो बोलते हैं सीधे होके बैठो, ऐसे झुक के नहीं बैठना भाई, हम लड़के देखने वाले लड़के वाले तो हमें तन के बैठना चाहिए। बोलते तो तुम तन के बैठो, इस चीज के लिए मना करते हैं। राम स्वरूप दोनों को नाश्ता कराते हैं और इस उसकी बातें भी करते हैं। कहने का मतलब इधर उधर की बातें कर रहे होते हैं, नाश्ता कराते हैं और इधर उधर की, भाई अंदर गए उमा को लाने के लिए बोला, उमा को लेकर वो तो नहीं आएंगे, उनकी वाइफ प्रेमा आएंगी, बोल के आते हैं। इतनी देर में ये दोनों बातें कर ले, लौट के आके फिर वो नाश्ता कराते हैं और इधर उधर की बातें करने लगते हैं। गोपाल प्रसाद लड़की की सुंदरता के बारे में पूछते हैं तो रामस्वरूप कहते हैं कि वह तो आप खुद देख लीजिएगा। फिर जनपत्रियों के मिलाने की बात चलती है तो रामस्वरूप कहते हैं कि मैंने उन्हें भगवान के चरणों में रख दिया है, आप उन्हें मिला हुआ ही समझ लीजिए। कहने का क्या मतलब है, गोपाल प्रसाद बोलते हैं कि लड़की कैसी है, सुंदर है, तो बोलते हैं कि अभी वो खुद आएगी, आप देख लीजिएगा। अब कुंडलियों की बात चलती है तो रामस्वरूप कहते हैं कि हमने दोनों कुंडलियां उठा के भगवान के चरणों में रख दी हैं, अब हमने सब भगवान पर छोड़ दिया है। बातचीत के साथ ही गोपाल प्रसाद लड़की की पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछना चाहते हैं। वे कहते हैं कि हमने तो मैट्रिक पास बहुत चाहिए, मुझे उसे नौकरी वोकरी थोड़ी ना करानी है। अब पढ़ाई के मामले में आए लड़की के, उन्होंने बोला कि हमें सिर्फ मैट्रिक पास, मतलब सिर्फ टेंथ पास लड़की चाहिए, हमें उससे नौकरी नहीं करानी, मतलब उसे हमें सिर्फ घर में रखना है। मगर उमा तो बीए पास थी, तो यहाँ से अब यहाँ से रामस्वरूप जी ने छुपाई थी बात को कि वो लड़की सिर्फ टेंथ पास है। क्या उमा को बुलाने पर वह सिर झुकाए तथा हाथ में पान की तश्तरी लिए आती है। जब उमा को बुलाया जाता है तो वो सिर झुकाए, नाश्ता तो हो चुका है, तो पान लगे हुई एक तश्तरी लेकर उमा रूम के अंदर प्रवेश करती है।
उमा के गले चश्मे को देखकर गोपाल प्रसाद और शंकर दोनों एक साथ बोलते हैं, चश्मा? रामस्वरूप चश्मा लगाने की वजह को स्पष्ट कर देते हैं, दोनों संतुष्ट हो जाते हैं। अब क्या हुआ, चश्मा उनको लगता है, कहते हैं कि जो ज्यादा पढ़ाई लिखाई का काम करते हैं, तो अब वो गले में उसके चश्मा था तो वो देख के भड़क जाते हैं, भाई चश्मा। तो रामस्वरूप कहते हैं कि वो सिलाई बुनाई के चक्कर में जो है उसको चश्मा लग गया था। जब ये चीज होती है तो वो थोड़ा संतुष्ट हो जाते हैं कि अरे चलो ठीक है। गोपाल प्रसाद उमा की चाल, चेहरे की छवि देखते हुए गाने बजाने के बारे में पूछते हैं। सब कुछ अच्छे से कर लिया, लड़की अच्छे से चल रही है, छवि सही, सब कुछ सही है, मतलब शारीरिक रूप से एकदम सही है। अब वो बोलते हैं तुम गा, क्योंकि हारमोनियम रखा था, तो कहते हैं गा बजा लेती हो। तो सितार उठाकर गीत सुनाते हुए उमा की नजर उस लड़के पर पड़ती है तो वह उसे पहचान कर गाना बंद कर देती है। मतलब वो उठा के सितार उठा के बजा रही होती है और गाते गाते उसकी नजर किस पे पड़ती है, शंकर पे। और जैसे ही वो शंकर की तरफ देखती है तुरंत वो गाना गाना बंद कर देती है, अर्थात वो लड़के को कहीं देख चुकी है, पहचान चुकी है। फिर उमा ने उसकी पेंटिंग सिलाई से बारे में पूछा जाता है कि तुम कैसी पेंटिंग करती हो, सिलाई बुनाई करती हो, वही चश्मा लगा तो रामस्वरूप ने ऐसे बोल दिया कि भाई सब करती है, तो उससे पूछा जाता है। इसका उत्तर रामस्वरूप देते हैं। तब गोपाल प्रसाद उमा से कुछ इनाम विमान जीतने के संबंध में पूछते हुए उमा को ही उत्तर देने के लिए कहते हैं। तो क्या हुआ भाई, जब उन्होंने पूछा सिलाई बुनाई तो इसका जवाब भी रामस्वरूप देते हैं, उमा अभी तक नहीं बोली है, वो नहीं बोलती। तो अब बोलते हैं कि भाई इन सब चीजों में तुमने कुछ इनाम विनाम भी जीते होंगे भाई, ठीक है ना, कि तुम सिलाई बुनाई कर लेती हो, पेंटिंग कर लेती हो, सितार वितार बजा लेती हो, सब गाना अच्छा गा लेती हो, तो कुछ प्राइजेस जीते होंगे। तो बोलते हैं नहीं, इसका जवाब उमा ही देगी, रामस्वरूप जी आप नहीं देंगे। तो उमा को बोलने के लिए बोलते हैं। रामस्वरूप भी उमा से ही जवाब देने के लिए कहते हैं। रामस्वरूप कहते हैं हाँ हाँ बेटा आप आंसर दो, इस तरीके से वो बोलते हैं। और मजबूत आवाज में मैं क्या जवाब दूं बाबूजी, जब कुर्सी मेज बेची जाती है तो तुम दुकानदार से मेज कुर्सी से कुछ भी नहीं पूछता, केवल खरीदार को दिखा देता है, पसंद आ जाए तो अच्छा है, वरना रामस्वरूप क्रोधित होकर उसे डांटते हैं। उसे यहाँ पर ये लग रहा था जैसे उसकी नुमाइश लगाई जा रही है और लोग उसे खरीदा खरीदने के लिए आ रहे हैं। उमा को ऐसा प्रतीत हो रहा था क्योंकि उसको हर तरीके से ठोक बजा के देखा जा रहा था, चेक किया जा रहा था। तो वही बोलती है कि जब खरीदार खरीदने आता है मेज कुर्सी को तो मेज कुर्सी से कुछ नहीं पूछता, क्या तुम कुछ बोलती हो करती हो, वो तो उसको अच्छे से ठोक बजा के देखता है। अब मैं जब इतना जवाब सुनते हैं तो इतने में रामस्वरूप यानी कि उमा के पिताजी बहुत गुस्सा हो जाते हैं और उसे डांटने लगते हैं।
उमा अब मुझे कहने दीजिए। अब उमा बोलती है कि नहीं, अब बाबूजी मुझे कहने दीजिए, अभी तक मैं चुप थी, ठीक था, सब कुछ सुन रही थी, लेकिन जब जब मुझे बोलने के लिए बोला गया है तो अब मुझे बोलने दीजिए, मैं चुप नहीं रहूंगी। ये जो महाशय मुझे खरीदने आए हैं, जरा इनसे पूछिए तो कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होता, क्या उनके चोट नहीं लगती, लड़कियां मजबूत भेड़ बकरियां हैं क्या जिन्हें कसाई अच्छी तरह से देखभाल कर। तो बोलता है कि ये जो महाशय हमें जो खरीदने आए हैं, अर्थात हमारा मोल भाव लगा रहे हैं, क्या वो उनके लिए लड़कियां क्या सिर्फ एक भेड़ बक, भेड़ बकरियों की तरह हैं कि बस उनके कोई दिल नहीं होता, लो और ले के चलो घर में खरीद के। अब उमा बोल रही है सारी चीजें। गोपाल प्रसाद ताव में आकर, जब लड़की इतना बोली तो गोपाल प्रसाद को क्या हुआ, गुस्सा आ गया। क्या बोलते हैं, राम स्वरूप बाबू क्या आपने मुझे मेरी इज्जत उतरवाने के लिए यहाँ बुलाया था? उमा, आप इतनी देर से मेरी नाप तोल कर रहे हैं, इसमें हमारी बेइज्जती नहीं हुई, और जरा अपने साहबजादे से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों के हॉस्टल के आसपास क्यों चक्कर काट रहे थे और ये वहां से कैसे भाग भगाए गए थे। अब उमा ने शंकर को पहचान लिया था। अब यहाँ पर वो उमा पर, उमा जो है वो शंकर पर आती है, कहती है इसमें गुस्से की क्या बात है, आप उतनी देर से मेरा मोल भाव कर रहे थे तो मैं नहीं, मुझे नहीं बुरा लग रहा था, तो मैं चुप थी। अब जब मैं बोली हूं तो अब सुनिए, ये जो आपके साहबजादे यानी कि शंकर बाबू हैं, ये पिछली फरवरी में लड़कियों के हॉस्टल में क्या कर रहे थे और वहां कैसे मार के भगाए गए थे। तो उसको याद आया, क्योंकि भाई वो तो बीए में पढ़ती थी, तो वहां पर घुसा था ये हॉस्टल हॉस्टल में, तो सबके बारे में चर्चित हो गया था, ये लड़का था, ये लड़का था, तो ये उमा को भी पता था। तो उमा ने ये सारी बात उस समय वहां पर कह दी। गोपाल प्रसाद, तो क्या तुम कॉलेज में पढ़ी हो? अब गोपाल प्रसाद को, अरे हॉस्टल का मतलब कि अब तुम कॉलेज, अपने लड़के क्यों नहीं देखा, उनकी बात सीधे कहाँ गई है, मतलब ये कॉलेज गई है तभी तो हॉस्टल के बारे में जानती हो। तुरंत उन्होंने इस चीज का क्वेश्चन किया। उमा, हाँ पढ़ी हूँ, बीए पास किया है मैंने, ना तो कोई चोरी की है और ना ही आपके पुत्र की तरह इधर उधर ताक झांक कर कायरता का प्रदर्शन किया है। तो बोले भाई मैंने पढ़ाई करी है, मेहनत करी है, इतने क्लासेस पढ़ के मैंने उन डिग्री पास करी है, मगर आपके बेटे की तरह इधर उधर ताक झांक करके एक कायरतापूर्ण कार्य नहीं किया है, मैंने बहुत अच्छा और सम्माननीय कार्य किया है। गोपाल प्रसाद खड़े हो जाते हैं और राम स्वरूप को बुरा भला कहते हुए अपने बेटे के साथ दरवाजे की ओर बढ़ते हैं। उमा पीछे से कहती है, जाइए जरूर जाइए, घर जाकर जरा यह पता लगाइए कि आपके लाडले बेटे के reedh ki haddi है भी या नहीं। तो मतलब अब राम जब इतना सुन लेते हैं, गोपाल प्रसाद खड़े होते हैं तो राम स्वरूप को बहुत बड़ा भुला कहते हुए निकल जाते हैं। जब वो जा रहे होते हैं तो उमा बोलती है, घर जाकर पता करिए कि आपके बेटे की reedh ki haddi है कि नहीं। यहाँ reedh ki haddi का मतलब है कि आपका कोई आत्मसम्मान है कि नहीं, कि इतना घटियापूर्ण कांड करने के बाद भी आप एक लड़की को नापतौल के लिए ले के आए हैं, लड़की की आप चरित्र का आलंक, आकलन कर रहे हैं, जबकि खुद आप भी इतने इतने गिरे हुए हैं। तो यहाँ पर reedh ki haddi का तात्पर्य है जो व्यक्ति reedh ki haddi नहीं होना या होना, रीढ़ भाई स्पाइनल कॉर्ड तो सभी की होती है, सभी के बैकबोन्स होती है। तो यहाँ पर यहाँ कहने का मतलब यह है कि reedh ki haddi ना होना मतलब खुद अपनी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट किसी इंसान के अंदर है या नहीं है, ये चीज आप जाकर चेक करिएगा। तो इस पूरे पार्ट में हमने जो आपको समझाया, ये एक एकांकी था, एक नाटक था, एक प्ले था जो ये खेला जा रहा था और उसमें एक बहुत ही भयंकर समस्या के बारे में उजागर किया गया, जो उस समय की बहुत भयंकर समस्या थी कि लड़कियों को ज्यादा पढ़ना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर हमने आपको पूरा पार्ट पढ़ा दिया। थोड़ी देर और इंतजार करिए, हम अपने Next Video में इस पार्ट के प्रश्न उत्तर लेकर आपके सामने फिर से प्रस्तुत होंगे। सो वेट करिए। Thank you, bye bye.